सो हेलो लेजेंडरी गेमर्स, तो गाइस आप लोगों को पता होगा डायमंड टॉप अप इवेंट में अवेलेबल हो चुकी है एक न्यू बैकपैक की स्किन एंड साथ में बया वाली ग्लोवाल की स्किन। चलो यार देख लेते हैं इवेंट सेक्शन में अभी तक अवेलेबल कराई गई है या फिर नहीं कराई गई है। तो गाइस देख सकते हो ये बैकपैक की स्किन अवेलेबल कराई गई है, हंटर बैकपैक, ओ भाई साहब। एंड गाइज ये बोया की स्किन अवेलेबल कराई गई है ग्लोवाल की। तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ किस टाइप की ग्लोवाल की स्किन को लेना चाहिए एंड किस टाइप के ग्लोवाल की स्किन को नहीं लेना चाहिए, क्योंकि यार फ्यूचर में और भी बहुत सारे ग्लोवाल की स्किन आने वाले हैं। एंड यार सिर्फ टेक्सचर को देखकर या फिर उसके कलर को देखकर ग्लोवाल की स्किन को ले लेना ये बेनिफिशियल नहीं है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा अभी तक जितने भी ग्लोवाल की स्किन आए हुए एंड ये जो ग्लोवाल की स्किन आई हुई है एंड फ्यूचर में जो ग्लोवाल की स्किन आएगी, आप लोग कैसे ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि कौन सी ग्लोवाल की स्किन ओपी है एंड कौन सी ग्लोवाल की स्किन हम लोग को क्लैश स्क्वाड में बहुत हेल्प कर सकती है या फिर रैंक मैच में बहुत हेल्प कर सकती है या फिर टूर्नामेंट्स में कैसे हेल्प कर सकती है, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो सबसे पहले यार हम लोग कर लेते हैं डायमंड को टॉप अप ताकि हम लोग को मिल सके वो ग्लोवाल की स्किन। चलो यार यहाँ पर मैं टॉप अप कर रहा हूँ अपने सेकंड फ़ोन से ताकि आ, मुझे जल्द से जल्द ग्लोवाल की स्किन मिल जाए। एंड चलो प्रोसीड टू पेमेंट पर यहाँ पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। और हाँ भाई मैं वीडियो बना रहा हूँ सर जी। ओके गाइस देख सकते हो हमें मिल चुकी है ग्लोवाल की स्किन। एंड गाइस और सर जी मैं वीडियो बना रहा हूँ, सॉरी <laughs> लोल। तो गाइस देख सकते हो ये है वो ग्लोवाल की स्किन जो कि हमें मिली है, लिखा हुआ है बोया एंड ये टेक्सचर वगैरह तो सही में बहुत कमाल के। तो मैं एक काम करता हूँ जल्दी से एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ छोटा सा <laughs> लोल, एक और स्क्रीनशॉट लूँगा मैं छोटा सा, और ये मैंने ले लिया एक छोटा सा स्क्रीनशॉट। ओके गाइस तो देख सकते हो ग्लोवाल की टेक्सचर कुछ ऐसी है एंड कुछ ऐसी ग्लोवाल की स्किन निकल कर सामने आई है। चलो यार जल्दी से इसको एक्वाइप कर लेते हैं। एंड बैकपैक भी हमें मिला था, कलेक्शन में चलते कलेक्शन के अंदर हम लोग को बैकपैक दिखाया जाएगा। एंड कहाँ गया वो बैकपैक, कम ऑन यार बैकपैक ढूंढने में बड़ी दिक्कत होती है। एक तो बैकपैक हो गया, अवतार हो गया, लूट बॉक्स हो गया, गाइज ये सब जब आते हैं ना ढूंढने में बहुत दिक्कत होती है। तो गाइज देख सकते हो ये है बैकपैक। एंड भाई लोग यार बैकपैक गरेना वाले पता नहीं क्यों आजकल बहुत बड़े डिज़ाइन कर रहे हैं। पीठ में तो सेट हो जाता है भाई साहब, लेकिन इतना बड़ा दिखता है ना कि कभी-कभी ऐसा होता है कि सामने वाला एनिमी ही दिखना बंद हो जाता है <laughs> लोल। वैसे आप लोग देख सकते हो लेवल वन पे ये बैकपैक कुछ ऐसे दिखी कि लेवल वन पे ओपी ओपी लग रहा है एंड लेवल टू पे एकदम टट्टी लगा <laughs> लेवल थ्री पे थोड़ी ठीक लग रही है एंड उतनी खास मुझे बैकपैक ये नहीं लगी। That's why मैं इस बैकपैक को एक्वाइप नहीं करने वाला, इससे अच्छा मैं इस वाले बैकपैक को एक्वाइप कर लूँ, ये ज़्यादा ओपी ओपी है। चलो ये तो था गाइस बैकपैक के बारे में। एंड चलते हैं जल्दी से हम लोग कलेक्शन के अंदर। एंड गाइज मैं अभी तक मेरे पास जितने भी ग्लोवाल की स्किन है सारा का सारा ग्लोवाल की स्किन मैं दिखाने वाला हूँ। देख सकते हो ये ग्लोवाल की स्किन अभी डायमंड टॉप अप इवेंट में आई हुई है। एंड देख सकते हो मेरे पास और भी बहुत सारे ग्लोवाल की स्किन है। तो यार यहाँ पर जितने भी ग्लोवाल की स्किन आप लोग देख रहे हो, यहाँ पर ध्यान से आप लोग देखो, जितने भी ग्लोवाल की स्किन देख रहे हो ये नॉर्मल ग्लोवाल की स्किन है। ओके तो गाइज मैं ये कहना चाहता हूँ, देखो अगर किसी ग्लोवाल की स्किन में आपको ज़्यादा कवर मिल रही है तो यार वो ग्लोवाल की स्किन ओपी है। फॉर एग्जाम्पल मैं बात करूँ तो गाइज यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखो, देखो ये जो ग्लोवाल की स्किन है आप लोग देख सकते हो ये लेफ्ट से ये एक सेकंड, हाँ ये लेफ्ट से एंड ये राइट से, दोनों तरफ से ये बहुत अंदर तक कर्व है। अंदर तक कर्व होने की वजह से अगर कोई बंदा लेफ्ट से फिर राइट से गोली मारता है तो आपको लगने की चांसेस बहुत कम होती है, क्योंकि आप लोग इस वाले पोजीशन पर, एक सेकंड यार ग्लूवाल ठहर जा थोड़ा, इस वाले पोजीशन पर आप लोग खड़े हो आते हो तो लेफ्ट या फिर राइट से लगने के चांसेस कम होती है। तो गाइज मैं यही समझाना चाह रहा हूँ, अगर कोई ग्लूवाल की स्किन अवेलेबल होती है तो आप लोग पहले देखो कोई ग्लूवाल की स्किन जो है वो ऐसी नॉर्मल तो नहीं है। अगर ऐसी नॉर्मल ग्लूवाल की स्किन है तो यार कोई फ़ायदा नहीं है। जैसे कि देख सकते हो इसमें सिर्फ टेक्सचर है एंड कुछ नहीं है, इसमें देख सकते हो कुछ भी नहीं है, नॉर्मल जैसी ग्लूवाल है वैसे ही ग्लूवाल है, बस इसमें टेक्सचर है। तो इसके ऊपर पैसे वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं बनता। उससे अच्छा अगर आपके पास ये ग्लूवाल की स्किन है तो यार ये ग्लूवाल की स्किन इतनी ओपी है कि आप लोग कस्टम में भी इसके साथ मजे ले सकते हो। एंड यार जब ग्लूवाल केज बनाओगे ना, मैं गारंटी लेता हूँ जितना स्पीड से आप लोग इस ग्लूवाल के स्किन से केज बना सकते हो उससे कहीं ज़्यादा स्पीड से आप लोग इस वाले ग्लूवाल के स्किन से केज बना पाओगे, क्योंकि यार ये बहुत ज़्यादा कर्व है एंड आराम से आप लोग ग्लूवाल केज बना लोगे दो ही ग्लूवाल या फिर तीन ग्लूवाल यूज़ करके। तो यार जिस ग्लूवाल के स्किन में ज़्यादा आप लोग को कवर मिले, ज़्यादा ग्लूवाल कर्व हो, वो ग्लूवाल बहुत बेटर होती है, खासकर कवर के लिए, क्योंकि लेफ्ट एंड राइट से पड़ने की चांसेस बहुत कम होती है। बंदे क्या करते हैं ना, हम लोग साइड पे खड़े हुए बंदे जंप करके साइड से मार देते हैं, तो इस वाले ग्लूवाल के स्किन में चांसेस बहुत कम रहती है लगने की। उसके बाद यार सेकंड नंबर पे बात किया जाए, अगर आपके पास ये ग्लूवाल की स्किन नहीं है कोई बात नहीं, सेकंड नंबर पे बात किया जाए तो यार ये ग्लूवाल की स्किन सेकंड नंबर पे आती है एंड ये भी आपको अच्छा खासा प्रोटेक्ट कर देती है, क्योंकि यार इसके जो साइड में स्पाइक्स लगे हुए हैं ना, देखो यहाँ पर ये जो टेक्सचर बने हुए हैं ना गाइज, ये टेक्सचर बहुत तक हेल्प करते हैं। एंड यार ये जो बीच में स्पाइक्स है ना, अगर आप लोग लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट करके एक आध दो ग्लूवाल लगा दो तो एनिमीज थोड़े से कंफ्यूज होते हैं इस स्पाइक्स की वजह से। तो यार ये ग्लूवाल की स्किन भी बहुत ही ओपी एंड सेकंड नंबर पे मैं सजेस्ट करूंगा, अगर आपके पास ये ग्लूवाल की स्किन नहीं है तो आप इस वाले ग्लूवाल की स्किन को यूज़ कर सकते हो सेकंड नंबर पे, ये बहुत ओपी है। एंड यार थर्ड नंबर पे जिस ग्लूवाल की स्किन को मैं सजेस्ट करना चाहूँगा वो है ये। <laughs> लोल मजाक कर रहा हूँ बावड़ो <laughs> ओ भाई ओ भाई। तो ये रहा गाइस, ये थर्ड नंबर की ग्लूवाल की स्किन। एंड यार यहाँ पर उतना खास कवर तो नहीं मिल रहा, आप लोग देख सकते हो इससे ज़्यादा कर्व ये ग्लूवाल की स्किन है, है ना, ये ज़्यादा कर्व है। बट यार यहाँ पर आप लोग को बेनिफिट ये मिलेगा, अगर आप लोग इस ग्लूवाल के स्किन के सेंटर में खड़े हो इस जगह पर, तो यार आप लोग को फ़ायदा ये मिलेगा, ये साइड में जो आप लोग टेक्सचर देख रहे हो ना, ये साइड वाली टेक्सचर आपको बहुत हद तक बचाती है। एंड यार मैक्सिमम टाइम मैंने देखा है एनिमी जब फायर करता है ना, अगर हम लोग बीच में खड़े और थोड़ा सा मूवमेंट में, तो यार ये जो टेक्सचर है ना इस पर गोली चली जाती है और एनिमी को गोली नहीं लगती। हाँ अगर आप लोग ग्लूवाल के साइड खड़े हो तो नॉर्मली जैसे इस ग्लूवाल पे डैमेज पड़ती है वैसी पड़ेगी, लेकिन यार ये ग्लूवाल की स्किन में अगर आप लोग सेंटर में खड़े हो तो यार ये जो साइड में टेक्सचर है वो बचा लेते हैं आपको। तो ये थर्ड नंबर पे मैं सजेस्ट करूंगा ये ग्लूवाल की स्किन आप लोग यूज़ करो। एंड uh, सबके पास I think जहाँ तक मुझे पता है गाइज ये ग्लूवाल की स्किन सबके पास होगी। एंड मैं आपको सजेस्ट करूंगा ये ग्लूवाल की स्किन आप लोग यूज़ करो, चाहे आप लोग कस्टम खेल रहे हो, चाहे आप लोग क्लैश स्क्वाड का रैंक खेल रहे हो या फिर रैंक मैच खेल रहे हो या फिर टूर्नामेंट खेल रहे हो, भाई बहुत ही ओपी ग्लूवाल की स्किन है। एंड इनफैक्ट ये सिर्फ आपको नहीं, आपके फ्रेंड को भी अच्छी खासी कवर दे सकती है। ये ग्लोअल की स्किन एंड ये ग्लोअल की स्किन, ये दोनों ही ग्लोअल की स्किन बहुत ही कमाल की है। एंड इन दोनों के अलावा अगर कोई ऐसी ही ग्लोअल की स्किन आती है, ऐसी या फिर ऐसी जो कि अच्छी खासी कवर दे, तो यार आप लोग उस ग्लोअल की स्किन को ले सकते हो। अदरवाइज ऐसा नॉर्मल अगर कोई ग्लोअल का स्किन आया, जैसे कि देख सकते हो यार, ये सिर्फ दिखावे के लिए, ठीक है, ये सिर्फ दिखावे के लिए और कुछ नहीं है। आपका गेम प्ले या फिर आपको अच्छे से कवर ये बिल्कुल भी नहीं दे पाएगा। तो भले ये ग्लोअल की स्किन उतनी अच्छी नहीं है, अजीब सी दिख रही है, टेक्सचर भी उतना अच्छे नहीं है, लेकिन यार अभी तक जितने भी ग्लोअल की स्किन आए हुए ना, सबसे ओपी सबसे बेस्ट ग्लोअल की स्किन यही है मेरे नज़रिए में। अगर किसी को कलरफुल पसंद है तो ये भी उनके लिए ओपी ओपी होगा। तो बस मैं यही कहना चाहता हूँ, आप ही लोग सोचो गाइस, थोड़ा सा मतलब कि दिमाग लगाओ। अगर आपके जस्ट बगल में बड़ा सा पत्थर है एंड जस्ट बगल में पेड़ है एंड दो एनिमी आपको left side and right side दोनों तरफ से मार रहे हैं, तो आप लोग क्या करोगे? पेड़ के पीछे छिपना ज़्यादा पसंद करोगे या फिर पत्थर के पीछे छिपना ज़्यादा पसंद करोगे? ऑब्वियस सी बात है, जहाँ पर ज़्यादा कवर मिलेगी वहीं पे आप लोग छिपोगे ना। ऐसा तो नहीं है कि भाई पत्थर है, पत्थर के पीछे कौन जाएगा, भाई पेड़ है मैं इसी के पीछे छुपता हूँ, ऐसा तो नहीं होता ना गाइस। तो यार इन टेक्सचर में, इन कलर्स में मत जाओ, जो आपको ज़्यादा कवर दे रही है, जो आपको अच्छे से प्रोटेक्ट कर रही है, आप उसके पीछे जाओ। एंड ये ग्लोअल की स्किन ओपी ओपी है, जैसे कि मैं स्टार्टिंग से ही बोल रहा हूँ। एंड then ये आती है, अगर इन दोनों में से कोई एक भी ग्लोअल की स्किन है आपके पास, बहुत अच्छी बात है, बहुत ओपी ओपी। अदरवाइज ये ग्लोअल की स्किन काम चला हुआ है, मैं बोल सकता हूँ ये ग्लोअल की स्किन काम चला हुआ है। कभी कभी ये हेल्प करेगी, कभी कभी हेल्प नहीं करेगी। अदरवाइज नॉर्मली अगर सबको टेक्सचर ही पसंद है तो ये ग्लोअल की स्किन भी सही है। तो अगर सिर्फ टेक्सचर देखकर आप लोग ग्लोअल की स्किन को लेते हो तब तो यार मैं कुछ कह नहीं सकता, आपकी मर्जी, आप लो या फिर ना लो। लेकिन हाँ, मैंने आप लोगों को सजेस्ट कर दिया, ग्लोअल के स्किन में पैसे खर्च मत करो, सिर्फ टेक्सचर होते हैं, कुछ भी नहीं होते। अगर हाँ अलग से टेक्सचर निकल कर सामने आते हैं या फिर बहुत ज़्यादा कवर दे रही है, जैसे कि ये ग्लोअल की स्किन कवर दे रही है अच्छी तरीके से, उसी तरीके से और भी कुछ ऐसे ग्लोअल के स्किन निकल कर सामने आते हैं जो कि अच्छे से कवर दे पा रहे, तो यार आप लोग उस ग्लोअल के स्किन के लिए मैं पर्सनली सजेस्ट करूँगा। एंड यार ये ग्रेनेड की स्किन किसको किसको मिल चुकी है आप लोग कमेंट करके बताना। <laughs> यार क्यूटू सा अच्छा लग रहा है गाइस, फटता है तो उतना कुछ खास नहीं दिखाता, बट क्यूटू सा मुझे अच्छा लगा ये ग्लोअल की स्किन <laughs> देख सकते हो। एंड बस यार यही छोटी सी वीडियो थी। एंड इस वीडियो में जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा किस टाइप के ग्लोअल का स्किन आप लोग को लेना चाहिए, एंड फ्यूचर में भी गाइज इसी टाइप के ग्लोअल की स्किन आप लोग लेना जो कि आप लोग को अच्छे से कवर दे सके एंड आपके फ्रेंड को भी अच्छे से कवर दे सके। तो चलो यार यही था छोटा सा वीडियो जो कि मुझे आप लोगों को देना था। एंड I hope guys आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलूंगा किसी और दिन किसी और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए friends bye bye, have a good day, see you soon and thank you so much guys for your love and support.